हेलो नमस्कार दोस्तों हाजीर हूँ आपके साथ एक बड़िया लोग देउता की कहानी लेकर हैं लोग देउता हडबुजी जो मारवाड में पांच पीर हुए उसमें सिपबुजी हडबुजी और गोगा जी तेजा जी और रामदेव जी सब की कथा में आपको वन बाई वन गणपति बपा तेरा नाम गणपति बपा मोरिया हमारा सलेक्शन ओरिया हमारे रिवाज एक सबसे पहले गणे जी की इस्तति करें उसके बाद पांच पीरो को लेते हैं देखिए तो ये मेरी किताब है उसका मैंने आपको फोटो दिखा है किताब में मैंने इस तरह से मेहा जी भापिनि में इस्थान है इनका थीक है हां फिर राज से है राम देव सब चा बाई थे ये मांगले मिहा जी है बापिणी में इनका इस्तान है कोशन आचका है तेजा जी है सब जानते हैं तेजा जी परबस्चर और पाबुजी जो है इनकी इस्टोरी में डाल दी है कोलुमन में इनका इस्तान है देखते हैं तो राजस्तान के पांच पीर पांच पीरों दोनों करते हैं इसलिए ये 5 पीर है मेरा पाबु गोरा है मेरा से मेहा जी रा से रामदेव जी पा से पाबु जी और पाबु से गोगा जी और हर से हडबु जी ये है ठीक है अब इसमें हडबु जी के बारे में क्या क्या कॉंटेंट देखिए हडबु जी की थोड़ी सी एक मेहर राजित थे वो वहां के जागिरदार सांकला थे और उनकी माता का नाम सवाग थी ठीक है तो इनके जब अर्बुजी के पिता जी का देहांत हुआ था तो हडबुजी बड़े फरस्टेशन मागे थे और उन्होंने अवसाद मेरा कर बोला नहीं मेरे को इस दुनिया से को हर्बम जाल एक जगा है हर्बम जाल एक जगा है जोधपूर में यहां यह अपना जीवन यापन करते और इन्होंने यहां पर जो है यह गोश्चित कर दिया अब मुझे दुनियादार से कोई मतलब नहीं है उस समय राम देव जी ने इनको बोला देख हर्बम जाल से इन्ह अच्छे से किसी गुरु को बना वो तिरको आगे क्या ज्यान देंगे क्या क्या करना है तो अर्बुजिन बोला फिर मैं किसको गुरु बनाओ तो मेरे गुरु को बना ले जो गुरु राम देव जी के थे बालिना जी उन्हीं को गुरु बनाया तो हर्बम जाल से यह गए कहां पर जोदपूर बाली नाजी के पास बाली नाजी यहां पर जोलपुत्मिन का मंदिर भी है ठीक है बाली नाजी इनको इन्होंने गुरु बनाया ठीक है गुरु में इन्होंने अच्छे से इनको पूरा जीवन बताया कि मनुष्य जीवन खाली खाना पीना ये नहीं होता, मनुश्य जीवन का मतलब होता है, सरोकार होता है, दानपुनी होता है, लोगों के बीच अपने जगा बनाना होता है, सेवा करना होता है, ये होता मनुश्य जीवन, तो ऐसा करके इन्होंने गुरु से पूरी की पूरी देशन ध्यान रिकना हर्बम जाल बहुत कम लोगों को पता है हर्बम जाल के बाद फिर यहां से जो है हर्बुजी हर्बम जाल है हर्बम जाल से यह जो है अपने गएते यहां पर एक जगह है चाकू कर गए चाकू गाउ में इन्होंने दिखसा लेती तो यहां से फिर ये तपश्या करने के लिए चलेगे चाखु गाउं चाखु गाउं का है फलोदी ये चीज़ा हाला कि इत्यास में आपके इत्ती ज़्यादा काम की निये लेकिन थोड़ा नौलेज होना चे फलोदी के पास चाखु गाउं यहां पर इन्हों ने तपश्या की थी और इतने सिद्व पूरुस थे के इनको मतलब भुष्य दिखता था ठीक है तो हर्बम जाल में ध्यान दिखना सबसे पहले हुए थे ठीक है और राव जोदा 1438 से गुर्णब बे ठीक है तो राव जोदा के इन्होंने समकल ने थे तो राव जोदा इनके पास आए है ना चाखु में के साब ऐसा साइक मैं मंदोर फतर नहीं कर पा रहा हूं आपको भष्य की जानकर यह तो मुझे बताईए क्या मैं मंदोर जीच जाऊंगा क्या मैं लड़ू तो फाइदा रहेगा तो कहते हैं हडबुजी ने अपनी कटार है और फैम टाउन को दिया और बोला जाओ तुम युद करो तुमारी विजह निशित है ठीक है जोदा इनको एक जागिर बेक्टी बैंग्टी ठीक है तो हर्बम जाल मैं तो यह सबसे पहले रहे थे ठीक है बाली नाज इन्हों ने यहाँ पे तपश्य वो ली थी गुरू थे इनके चौकु से फिर इनको यहाँ पर राव जोदा ने बैंग्टी गाउं दिया था कि यह बैंग राव बैंग्टी में सब रहेंगे मैं यहाँ पर इनकी सेवा करूंगा उस समय उनके मौसेर भाई राम देजी ने उनको एक कटोरा दिया और एक कटार दिया कि यह धानका कटोरा कभी खाली नहीं होगा कटार से तेरे रक्सा होगी तेरे उपर को एक टैग ने कर सकता ठीक उनको यह चारा खिलाते और लोगों को जो भूके मरते उन कटोरे से धान देता और धान उसमें कभी कम नहीं होता ऐसे करकि यह लोगों की विसायता करते और सगुन सास्रे के जानक थे अब देखते आगे तो सबसे पहले सुनें कि यह क्या थे इनके बार और यहाँ पूरा थे महराज जी हैना कुछ किताबे महराज लिखती है सर हमने तो गोपाल राज पढ़ा वो उनका सेकेंड नाम था सई माई नम जो इत्यास कहते हैं वो है महराजी महरार जी ठीक है महराजी महराज कह सकते हैं ठीक है कुछ लोग इनको पता नहीं अलग-अलग गोपाल राज नामिंब नामिति क्वेशलटों में इनका इत्धियास में महराजी कई महराज सबागे से मिले किसी के पती महराज मिलते धां अर्गेम के माधा सबागे सबस्क्राइब जो राम देवी गहत quindi हुए इन तो यह से बैल गाडि जिससे सिया कहते है इसको सिया कहते हैं इनकी बेल गारी ठीक है दिया जो किताब में ये डाइग्राम एस्टीज में अपने किताब में छापा है ताकि आपको इंट्रेस्टिंग लगे जनम भुंडेल है पंदरी सतय दिम है गुरु बाली ना थे समकलिन राव जोधा के थे राव जोधा को इन्हों ने आश्रवाद दिया था बैंक टिगां जिस सांकला इनका वहर बताते हैं इनका वहान जो बताते हैं वो सियार बताते है अब इसमें थोड़ा सा यह रहता है कुछ इत्यासकार केहते हैं सियार उनकी गाड़ी थे वहां से नाम पढ़ा और कुछ यहार ठीक है अपने को आप्शन से मतलब है आपके कॉस्चिंस अब उसके अलावा आपको मैंने इस प्रकार सीख एक ऐसा रामदेव जी का दोहा चलता था कि रामदेव जी कहते थे हडबुजी हर्दम हाजिर कोई भी बात को हडबुजी हाजिर जै बोलो साडबुजी की हडबुजी हर्दम हाजिर गांव बैंगटी महें दूजी दे मारी जानो हां मौसी जाया भाई तो रामदेव जीन का हडबुजी हर्दम हाजिर गांव बैंग टीम हाजिर है दूजी दे मारी जानो मतलब कहते न साब एक आतमा दो सरीर है दूजी दे मारी जानो यानि दूसरे रामदेव जी है ठीक है हां मौसी जाया भाई ये मासी जाया भ हम आपको 3 बिलेंगे यहां पर इनको मैं थोड़ा मारवढी का कहते है होकल हुगन सरको हम बॉलोगे आपका कांटेंट रड़ी है कभी निहीं बुलोगे हडबुजी कोश्चन आएगा, तो इनसे बाहर नहीं आएगा, फिर भू के अंदर यहाँ पर मैंने और सब जोड़े क्या क्या सुनो डंग से, हमें यहाँ पे है, सियार सियार को बोला हियाल, हियालियो, साकला राजपुत थे, साकला होकल, साकल, साकल, होकल, ठीक है, सगुन स सगुन नास्त्री थे सगुन को बोलते हैं हुगन, यह हुगन लिखावा है, ही और इदर सतियां है गुरु बालिनाद जी है, बुंडेल, गुंडेल को मैंने बुंडेल बोला है, है ना, और बेंग्टी इनका स्थाने, तो बाबु, है ना, बेंग्टी का यदि गट आद स बाबू बैठी बैठी भार जोर रही है कि सब कभ आएंगे सबजी बढ़ाओंगी कभ आएंगे यहां पर रोटी बढ़ाओंगी तो अब हडबुजी में से रड़ा को कार दो आप यहां पे तो ह से आ जाएगा हियालियो होकडू बॉंद्योडो हुगन कर दिया भुंडा हगंडा हुगा आप मैं पोई कोई कोई बांध्य गा जो हालियो हुकडू बांद्यो हुगन और भुंड़ा आगे जान देखकी के बाबु तो बैटी पाबु बैठी बेचारी हैना बाबु वहां पे चलने थी बाबु बैटी बाबु थी न मालीनात बुंडेल और बेंग ह से हियालियो, हियालियो का मतलब है हियार होकल से साकला, हुगन से सगुन है, बोंडा से बोंडर हियालियो ने होकल में देखियो, हुगन होगा बोंडा, आगे देखत बाबू बैटी, बाबू, बालिनाथ, बुंडेल और बैंठी ये देखे मैंने इसको लिख भी दिया है ताकि क्या कुछ बच्चों को जैसे बोलते हैं ना दो दिन बाद भूल जाते हैं तो इसका स्क्रीन सोट भी ले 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 ना वीडियो रहेगा क्या है एक बार इसको डार करो टिम हियालिया ने हाकल में देखा हाकल यानि साकल हियालिया यानि सियार देखो सब लिखावाए हुगन यानि सगुन हियालिया ने हाकल में देखा ठीक है हाकल में देखा भूंडा हुगन हुगा भूंडा हुगन हुगा तो बाबू बैठी बैंगन बनाकर बाबू बैठी तो हिय और यहाँ पर बैंग्टी है, बैंग्टीन का इस्तान है, ऐसे करके यहाँ पर यह पूरा content है, अब आपको मैं खटागट, खटागट question देता हूँ, आपको पूछे हडबुजी सबसे पहले हडबुजी के question देखो, अब आप फटा फट सिरफ सुनते सुनते यहांसर देना, स सब के उपनाम आते हैं और ये जितने अच्छे याद होगे न उतने खटाकर कोशन आएंगे इनकी बैल गाड़ी को क्या बोलते थे इनका वाहन क्या था इनका जन्म कहां हुआ था ठीक है जन्म के बाद ये कहां रहने के दे गुरु कौन थे ठीक है और इन्होंने तपश्या कहां करी थी ठीक है और ये पिता जी के मुर्ति के बाद कहां पर ये बढ़के थे ये चलो उसको नहीं पूस्त है ठीक है और मंदिर किसने बनवाय था और किसको इन्होंने जितवाय था मतलब किसके समकाली इन थे तो ये 11 कोशन 11 सेकेंड भी ने लगने ची आपके खटागट खटागट उत्राता थे तो बताए फटाफट सबसे पहले पिता कौut थे पिता इनके महराज थे महराज तो महर राज जी जिनका दूसरा नाम गोपाल जी सांखला भी है कुछ इत्यासकार गोपाल जी भी बोलते हैं इनको हना हां माता थी महराज जी स्वभागे से मिलते हैं महराज जी कैसे मिलते हैं स्वभागे देवी या स्वभाग भी बोलते हैं ठीक है मौसेरे भाई किसके थे मौसेरे भाई थे राम देव जी राम देव जी ने कहा कि हम एक दूजी दे हैं पहना हर्दम हाजिर गाँ बैंक टीम आए दूजी दे जाने हैं मौसे रब भाए ठीक है उपनाम क्या था इनका सगुन सास्त्री इनको बोलते थे सगुन सास्त्री ये दास्रिक थे मतलब सब चीज इनको पता चलती थी पहले से कि ये होने वाला ही होने वाला है देखो मन के सच्चे थे अच्छे थे तो अविसली होगा बैल गाड़ी इनकी सिया कहलाती थी और सिया पर बैठ कर ये अपंग गायां का इलाज किया करते थे इनका वहान है जो रामदेजी गुरु थे, वहीं इनके गुरु बने, ठीक है, तपश्या कहां कि इतने चाखु गाँ में, चाखु में जाके चखा इन्होंने तपश्या कहा, उर्से पहले कहां थे हर्बम जाल से, देखो, गाँ जो है, यदि पूछा जाए, कि सब सब से पहले इनका जनम क वहा था, भूंडेल में, भूंडेल के जनम हुआ, लेकिन पिता जी माहिराजी की मरत्यों के बाद यहे अर्वम जाल रहाए, हरबम जाल में ब्रहम रहते थे, एनिटाइम हर्घ्रम, हर्वरम, एनिटाइम ब्रहम में रहते थे, उस वक्त उनको किस ने दिसा दिकई ति रा लगुदा नागोर नागोर से यह पिता जी के बाद हर्वम जाल गए हर्वम जाल के बाद यहां कहां गए चाकू गए हड़ चाखू के बाद फडल इनको कहां गए यह बैंग्टी में, बैंग्टी उनका क्या है इस्ताने जहां आज भी इनका मंदिर है पूजा की जाती है, तो बुंडेल में इनका जनम हुआ था, हरबम जाल में ये भटकेते, ब्रहमे रहते, चाखो में इन्होंने तपश्या करेती, पूछे कभी के तपश्या कहा करेती, चाखो में यहां इसमें क्या रहते, ये ब्रहमे रहते, यहां ब्रहमी रहता था इनके एनिटाइम, इनका फरस्टेशन था ठीके, और बैंग्टी में जाके लास्ट में बैठे थे, ऐसे याद़, बुंडेल में जनम हुआ था, बुंडेल में क्या हुआ था जनम हुआ था, किस में मेहराजिक खांदे में तो मेरे इसाब से आपको एक कांटेंट याद हो गया होगा, ठीके अच्छे से यहां पर, तो ध्यानगना ऐसे ही आपको पांच पीरों के पूरे के पूरे में वीडियोज पांच पीर नहीं यदि आपको अच्छे व्यूज आते हैं और आप बढ़िया इसको पसंद करते हैं तो आपको मैं लोग देवता, लोग देविया और पूरा कल्चर, साइलेंट वे में करना है और आगे से आगे सेर करना है ताकि हर लोगों तक पहुंचे और हमारा कॉंफिडेंस बढ़े और ऐसे से वीडियो बनाते हैं ओके थेंक्यू बाई ओल दा बैस सब बाखेर मिलते हैं